Hello friends, welcome to Rajiv competitive classes. Today topic is very important friends. आज का जो टॉपिक है हमारा वो है क्या, integers. Integers यानी होता है, इसको हिंदी में कहते हैं पूर्णांक, ठीक है, इसको हिंदी में कहते हैं। और एनसीईआरटी बुक से है, क्लास सिक्स का है आपका, ठीक है। तो यही आज हम सीखने वाले हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो देखिए मार्कर्स ले लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पर मैंने मार्कर्स ले लिया। अब मैं आपको बता रहा हूँ integer यानी होता है पूर्णांक। अब integer होता क्या है सो मैं बताता हूँ। जैसे अगर मैं मान लूँ यहाँ डॉट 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 दे देता हूँ, उसके बाद फिर minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, फिर जीरो, फिर जीरो लगाना है, ठीक है। यहाँ कोमा भी देते चल जाना है, कोमा देके फिर यहाँ पर हम जीरो दे देंगे। उसके बाद फिर, फिर देखिए क्या होगा, मैं पूरा बारीक से समझाऊंगा। फिर आपको यहाँ पर वन टू थ्री फोर हो जाएगा, one two three four four, उसके बाद फाइव। तो इधर भी वही संख्या है, इधर भी, उसके बाद इधर भी डॉट डॉट ले दे देना है, यानी कि अनंत तक जाएगा, इन्फिनिटिव तक जाएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, यहाँ से यहाँ तक जो आपका आ जाता है वो क्या है फ्रेंड्स, जी हाँ, यहाँ से जो यहाँ तक आ जाता है वो होता है आपका निगेटिव integer. क्या होता है? निगेटिव integer. तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ N E G A T I V E, negative integer, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैंने लिख लिया निगेटिव integer. और अब देखिए जीरो को छोड़ के इधर से जो इधर आपका आ रहा है, इधर से जो इधर आपका आ रहा है फाइव तक, ठीक है, फाइव तक, फाइव तक जो आपका आ रहा है फ्रेंड्स, ये होता है आपका पॉजिटिव integer. क्या होता है? पॉजिटिव, पी ओ, देखिए मैं बड़ा करके लिख देता हूँ, आप अपने नोटबुक में नोट करते जाइए, P O S I T I V E, positive integer, integers हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारे हैं integers. तो इस तरह की आ गई है। तो देखिए यहां से जो नंबर है ना आपका, ये निगेटिव integer आता है और पॉजिटिव integer. आप बोलिएगा जीरो बच गया तो जीरो क्या होगा? जीरो जो आपका होता है वो क्या होता है कि निगेटिव integer के लिए भी समान है और पॉजिटिव integer के लिए भी समान है, ये दोनों के लिए समान है। क्या है फ्रेंड्स? ये दोनों के लिए समान है, मैं आपको बोल रहा हूँ ये दोनों के लिए समान है। तो ये जो होता है ना, मैं आगे आपको बताऊंगा कि जीरो क्या क्या होते हैं, उसमें मैं आपको बताऊंगा। तो आपको याद रखना है कि integer minus five, minus four, minus three, minus two, minus one जो होता है वो निगेटिव integer में आ जाता है। उसके बाद जीरो के बाद वन टू थ्री फोर फाइव, जो जैसे ये देखिए ना, जैसे ये माइनस में जा रहा है और ये प्लस में जा रहा है, इस तरह का आप समझ ही जाएंगे। माइनस में ये जा रहा है, जैसे ये घटल जा, घटा हुआ जा रहा है और ये प्लस में जा रहा है, कितना सिंपल से आप समझ जाइएगा, ठीक है। चलिए तो ये घटा हुआ जा रहा है और ये क्या हो रहा है कि ये प्लस में होते जा रहा है, तो ये हो जाता है। तो ये integer मैंने समझा दिया फ्रेंड्स। अब मैं जो आपको बताऊंगा वो है integer on the number line. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको आप ध्यान करके रखिएगा। तो यहाँ पर मैं पहले एक लाइन खींच लेता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, ओके।
चलिए फ्रेंड मैंने क्वेश्चन लिख लिया है तो देखिए क्या है आपका ये integer on the number line में, ठीक है? Integer on the number line में। जैसे कि देखिए minus eight minus seven minus six minus five minus four minus three minus two minus one ये क्या हो रहा है? यहाँ पर मैंने बताया ना, ये निगेटिव integer में जा रहा है। उसके बाद फिर ज़ीरो के बाद one two three four five six seven eight ये क्या जा रहा है? पॉजिटिव integer में जा रहा है ओके तो देखिए कैसे होगा सो आप देखिए, जैसे कि आप देखिए, ठीक है? चलिए जैसे आप देखिए क्या हो रहा है आपका, अगर मैं यहाँ से लूँ कि देखिए एट है तो एट का ऑपोजिट क्या होगा? एट का ऑपोजिट क्या होगा? तो एट का ऑपोजिट एट होगा होगा कि नहीं? वैसे ही सेवन है, सेवन का ऑपोजिट क्या होगा? सेवन का ऑपोजिट सेवन होगा, ठीक है। वैसे ही सिक्स का ऑपोजिट क्या होगा? सिक्स का ऑपोजिट सिक्स होगा। फिर फाइव का अपोजिट क्या होगा? तो फाइव अपोजिट फाइव ही होगा, ठीक है। उसके बाद फोर का अपोजिट क्या होगा? फोर होगा, होगा कि नहीं? फोर का अपोजिट फोर होगा। फिर थ्री का अपोजिट क्या होगा? थ्री होगा। फिर टू का अपोजिट क्या होगा? टू होगा। उसके बाद फिर वन का अपोजिट क्या होगा? वन होगा। और ज़ीरो। अब सोचिए सारा का सारा तो अपोजिट हो ही गया, तो वन का ज़ीरो का कहाँ गया? ज़ीरो का अपोजिट, तो ज़ीरो जो होता है ना, मैंने बताया ना, ना दोनों के लिए समान है, निगेटिव integer और पॉजिटिव integer. ये माइनस में जा रहा है, ये प्लस में जा रहा है, आप तो समझ ही गए होंगे। तो यहाँ पर जो ज़ीरो है ना, ये दोनों के लिए समान है, तो इसका अपोजिट यही हुआ, इसका अपोजिट अपोजिट जो है यही हुआ, ओके। अब देखिए एग्जाम्पल क्या है, पर कि show each in integer and its opposite on a number line, ठीक है, ये है। तो इसमें ऑप्शन है माइनस फोर, माइनस फिर फाइव, फिर जीरो। अब देखिए यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ पर देखिए कि क्या है, क्या है, यहाँ पर एक नंबर लाइन मैंने खींचा, लाइन खींचा, उसके बाद मैंने ये बनाया, ठीक है। तो minus five, minus four, minus three, minus two, उसके बाद वन, उसके बाद ये निगेटिव हो गया, ये तो हो गया निगेटिव आपका, ये तो आप जानते ही हैं कि ये निगेटिव हो गया, ये क्या हो गया? निगेटिव integer हो गया, ये तो आप जानते ही हैं। और इधर से इधर जो है, यहाँ वन से यहाँ तक, ये आपका पॉजिटिव integer हो गया, ये तो आपको पता ही है, यहाँ पर पॉजिटिव integer है, ठीक है। तो ये हो गया। तो इसका जो यहाँ पर क्या कह रहा है, अगर बोल रहा है कि माइनस फोर का अपोजिट क्या होगा, तो माइनस फोर का अपोजिट इधर से करना है तो फोर होगा, ठीक है, इधर से करना है तो फोर होगा, तो माइनस फोर का अपोजिट क्या होगा, आंसर आएगा यही ना। चलिए, तो माइनस फोर का अपोजिट फोर ही ना होगा। उसके बाद है आपका ये निगेटिव, निगेटिव का पॉजिटिव होता है, ठीक है, निगेटिव का जो होता है ना वो पॉजिटिव integer होता, मतलब कि पॉजिटिव integer होता है, और जो निगेटिव का कोई भी पॉजिटिव हो वो पॉजिटिव integer होगा। चलिए दूसरा जो आपका है कि क्या है यहाँ पर फाइव, तो फाइव है, फाइव कहाँ है, यहाँ है, ये नंबर लाइन है, तो फाइव से हमको अपोजिट क्या करना है, फाइव करना है, माइनस फाइव करना है। तो इधर की है, जैसे ये था इधर और ये है इधर से, मतलब कि ये जो यहाँ से यहाँ तक है ना, ये तो पॉजिटिव integer है, ठीक है, P O S I T I V, तो ये पॉजिटिव integer है यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद इधर से जो निगेटिव integer है ये क्या कर रहा है कि पॉजिटिव से इधर आ रहा है, माइनस में प्लस से इधर आ रहा है माइनस फाइव में, क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन में ही फाइव है तो इधर से ही ना करेंगे। उसके बाद आपका जो तीसरा नंबर लाइन है वो क्या है कि minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, उसके बाद जीरो, उसके बाद अपोजिट integer आ जाता है। क्या आ जाता है? अपोजिट integer, ठीक है। चलिए तो ये आ जाता है। तो जैसे कि यहाँ पर क्या है, जीरो है, ये बोल रहा है कि जीरो, अगर आप मान के चलिए कि जीरो, जीरो का अपोजिट हमको बोल रहा है करने, तो जीरो का अपोजिट क्या होगा, जीरो का इधर भी नहीं, जीरो उधर भी नहीं, ठीक है। निगेटिव, मैंने आपको समझाया था ना, निगेटिव के लिए भी समान है जीरो और पॉजिटिव integer के लिए भी समान है, निगेटिव integer और पॉजिटिव integer के लिए दोनों समान है जीरो। तो जीरो का, जीरो का क्या होगा, जीरो ही होगा, ठीक है। ये जीरो खुद व खुद होगा, अपने खुद होगा, ठीक है। ये क्या होगा, अपना पॉजिटिव होगा, खुद होगा, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया integer on the number line. चलिए अब मैं जो आपको बताऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको करना है, ठीक है। तो मैं भी उसको भी आपको बताता हूँ। चलिए फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है, निरपेक्ष मूल्य। तो ये मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि देखिए मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर लिख दिया हूँ और मैं समझा के भी आपको बताऊंगा, ओके। देखिए इसी से लिख दूंगा मार्कर से, रेड मार्कर से। तो देखिए जीरो है, उसके बाद फिर minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, उसके बाद जीरो यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर वन टू थ्री फोर फाइव। तो देखिए इसमें क्या होता है कि यूनिट्स होते हैं इसमें, ठीक है, इसमें यूनिट्स, जैसे कि इसमें देखिए यहां पर अगर मैं लिखूं तो five, five to the, five to the, five to the क्या होगा, five to the units right, मतलब लेफ्ट, ठीक है, five to the, five to the units, units, ठीक है, five to the units left, और उसके बाद वन टू थ्री फोर फाइव, तो इधर से जो आपका आ जाएगा वो होगा five to the, five to the unit, units, units क्या होगा, right, R I G H T. तो यहां पर मैं लिख देता हूं R I G H T, R I G H T right, ठीक है। तो ये हो गया। तो देखिए क्या कह रहा है इसमें, फाइव यूनिट्स कह रहा है। क्या कर रहा है, जैसे इधर minus five, minus four, minus three, minus two, minus one है, तो five to the, five to the units left इधर है, और वन टू थ्री फोर जो प्लस में जा रहा है ये माइनस हो गया, और जो प्लस में जा रहा है ये है five to the units right. तो ये हो गया। अब आपका जो एग्जाम्पल है, find the absolute value of three ए वाला थ्री है, उसके बाद बी जो है माइनस फोर है, ठीक है। तो आप समझ ही गए होंगे कैसे बनेगा। देखिए वो ए और बी है तो माइनस टू माइनस वन फिर जीरो, उसके बाद वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, ओके, इस तरह का। जैसे कि देखिए इसमें क्या बोलता है कि हमको निकालना है, जैसे थ्री है तो देखिए यहाँ पर जीरो है, यूनिट्स होता है, ठीक है, कुछ यूनिट्स होते हैं। जैसे अगर यहाँ पर जीरो है, ओके, ठीक है, यहाँ पर जीरो है, उसके बाद अगर मैं जीरो को छोड़कर वन टू थ्री यहाँ आ जाऊं तो ये इसका आंसर हो जाएगा, जीरो को छोड़कर, ठीक है, जीरो से इधर जो होता है ना ये यूनिट्स होते हैं, तो इतना यूनिट्स मैंने लिया तो कितना यूनिट्स लिया आप ही बताओ, इतना यूनिट्स लिया तो थ्री यूनिट्स लिया, लिया कि नहीं, थ्री यूनिट्स मैंने क्या किया, थ्री यूनिट्स लिया, तो जीरो से इधर वन टू थ्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थ्री ही आएगा। तो अगर इसका थ्री आंसर आएगा तो हमको कैसे करके लिखना होगा, तो इधर आपको करना है क्या, यहाँ पर लिखना है कि देखिए इस तरह का कुछ कर देना है थ्री, उसके बाद इक्वल टू थ्री, ठीक है, तो इस तरह का आ जाएगा। तो इसी तरह का बनेगा थ्री इक्वल टू थ्री, तो इस तरह का बनेगा। अब देखिए बी जो आपका आ जाता है, ए मैंने सॉल्व कर दिया, उसके बाद बी क्या है कि minus six, minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, उसके बाद जीरो, वन, टू, थ्री, तो इस तरह का है, ठीक है। तो आपको इसको भी ध्यान से समझना है कि जीरो से है ना जीरो, तो क्या करना है इसमें बी में देखिए ऑप्शन में क्या है कि माइनस फोर है, तो माइनस फोर इधर है तो इधर से ही करना है। जैसे हमको क्या करना है, यूनिट्स लेना है, जैसे जीरो को छोड़कर यहाँ से यूनिट्स अगर ले लें, जैसे जीरो को हमने छोड़ दिया, जैसे यहाँ से, ठीक है, जीरो को हमने छोड़ दिया, उसके बाद हमने यूनिट्स ले लिया, ठीक है, जीरो को छोड़कर यूनिट्स लिया, one two three four, four तक आया यूनिट्स, ओके। तो इसको हम कैसे करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं लिख दूं यूनिट्स, यहाँ पर हमने फोर यूनिट्स लिया, जीरो को छोड़कर वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर फोर यूनिट्स लिख देंगे, फोर यूनिट्स लिख देंगे तो क्या होगा, इसका आंसर क्या आएगा, क्या आएगा, फोर आएगा इसका आंसर। कैसे आएगा फोर, फोर कैसे आएगा, क्योंकि इसमें हमने जीरो को छोड़कर किया तो one two three four, four आएगा इसका आंसर, ठीक है। अब इसको हमको लिखना है आंसर में, तो कैसे लिखेंगे, इधर से ऐसे फोर कर देंगे, उसके बाद इक्वल टू कर देंगे और माइनस फोर कर देंगे। कितना सिंपल है और आसान है। देखिए यहाँ पर मैं माइनस करूंगा, ओके, देखिए यहाँ पर आंसर लाना है तो, तो यहाँ पर माइनस हमको करना है, माइनस फोर उसके बाद इक्वल टू फोर होगा, ठीक है, यहाँ पर माइनस नहीं होगा, इस तरह का होगा, ठीक है। चलिए तो मैंने आपको बता दिया, तो ये आपका बन गया एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है, निरपेक्ष मूल्य भी मैंने आपको बता दिया, ओके, integer में। अब मैं जो आपका लास्ट आ जाता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर सबस्ट्रैक्ट्स भी आ जाते हैं, जो है addition on the number line, इसको भी आप समझिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके फ्रेंड। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो है एडिशन ऑन integer, यानी कि Adding integer on number line तो ये मैं आपको बताऊँगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर मैंने लिख लिया है कि क्या है, क्या मैं आपको बताऊंगा, ओके। तो जैसे ये सब नंबर लाइन है, क्या है आपके नंबर लाइन है, ओके। अब मैं आपको जैसे फर्स्ट आपका जो आ जाता है वो है three plus five equal to, तो ये क्या आएगा, इसको तो आप लिख ही दीजिएगा, तो लेकिन इसमें संशोधित करके करना है, मतलब कि इसमें हमको बना के करना है कि कॉन्सेप्ट के साथ कि कैसे हम इसको बनाएं और आंसर लाएं। तो जैसे कि देखिए जीरो कहाँ है, जैसे आपको बताना है जीरो यहाँ है, ओके। तो आपको कितना है, थ्री प्लस फाइव है, तो पहले थ्री जीरो से वन टू थ्री, यहाँ थ्री आया, उसके बाद थ्री को छोड़कर फाइव, यहाँ से देखिए यहाँ से क्या करना है, थ्री करना है, उसके बाद यहाँ मैं प्लस कर देता हूँ, उसके बाद one two three four five, five आ गया, एट एट यहाँ पर आ गया एट तक, तो यहाँ से हमको क्या करना है, एट तक करना है, ठीक है। चलिए ठीक है, तो यहाँ से इसको one two three four five five आ गया, ओके, एट तक। तो देखिए यहाँ तक आ गया। अब क्या करना है आपको कि three plus five, five six seven, ठीक है, five six seven eight, eight आ गया। थ्री प्लस थ्री करेंगे तो कितना आएगा, थ्री, फाइव प्लस थ्री करेंगे तो कितना आएगा, एट आएगा। तो यहाँ हमको एट कर देना है। कितना इजी है। अब देखिए अब आपका दूसरा क्या है कि minus three plus minus five, उसके बाद फिर छोटी क्या कर देना है, ब्रैकेट कर देना है, छोटी ब्रैकेट, ठीक है। तो इस तरह का, जैसे आपको माइनस थ्री करना है तो जीरो कहाँ है, जीरो यहाँ है, तो माइनस थ्री तक जाना है, वन टू थ्री, तो यहाँ तक जाना है, तो हम यहाँ तक यहाँ तक करेंगे फ्रेंड्स। उसके बाद क्या करना है आपको, क्या करना है कि माइनस फाइव है, ठीक है, माइनस फाइव है, तो उसके बाद इसको थ्री तक आया, उसके बाद इसको छोड़ के वन टू थ्री फोर, उसके बाद फाइव, तो एट तक आ गया। तो यहाँ से क्या कर देना है, एट तक आ गया, तो यहाँ से यहाँ तक आ गया, ओके। जैसे कि देखिए इसमें आपको थ्री यहाँ आया ना, तो one two three four five, five आया एट तक, तो एट तक आया, ठीक है। तो इस तरह का आपको करना है, ओके। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल इजी और सिंपल। देखिए इसका आंसर क्या आ जाएगा, जैसे देखिए फ्रेंड्स इसका आंसर कैसे आएगा, यहाँ पर माइनस एट है, माइनस एट है, तो इसमें हम क्या लिखेंगे, माइनस एट लिखेंगे, इस तरह का आएगा। देखिए फ्रेंड्स अब जो आपका तीसरा है minus three plus five equal to, तो ये कैसे आएगा, जैसे कि देखिए जीरो यहाँ पर है, ओके, तो जीरो से क्या करना है, वन टू थ्री, थ्री यहाँ तक आ गया, यहाँ तक, ठीक है, थ्री तक आ गया। उसके बाद देखिए थ्री से हमको थ्री को छोड़कर one two three four five, five तक आया, तो यहाँ से इधर तक की है, ठीक है, यहाँ तक, ओके। तो इसका आंसर आ गया टू, ओके, तो यहाँ पर हम टू लिखेंगे।
ओके, चलिए इस तरह का आ गया। अब जो आपका फोर्थ है वो है थ्री प्लस उसके बाद माइनस फाइव छोटी ब्रैकेट, ठीक है। तो ये है, तो इसको हम कैसे बनाएंगे, जैसे नंबर लाइन दिया हुआ है, जैसे आपको जीरो कहाँ है, जीरो यहाँ है, तो जीरो से ठीक हमको क्या करना है, देखिए इधर तो आपका हो गया कि राइट यूनिट और लेफ्ट यूनिट हो गया ना, ओके। तो जैसे कि देखिए हमको करना क्या है कि इधर जो आपका है ना ये देख, जैसे ये जो मैंने आपको बताया ना ये प्लस में जा रहा था और ये माइनस में जा रहा था, ठीक है, क्योंकि ये पॉजिटिव निगेटिव integer है और पॉजिटिव integer है, तो ये जो है ना ये प्लस में जा, ये माइनस में जा रहा है और ये प्लस में जा रहा है, ठीक है। थ्री जो है वो माइनस में जा रहा है और टू जो है वो प्लस में जा रहा है। कितना आसान है और सिंपल है, तो इस तरह को आप समझ सकते हैं। अब थ्री प्लस माइनस फाइव है तो इसको हम नंबर लाइन से कर दिए। अब कैसे करेंगे, जैसे कि जीरो यहाँ है तो क्या है थ्री है, तो वन टू थ्री, थ्री आया, देखिए थ्री आया ना, वन टू थ्री, जैसे इसमें थ्री है प्लस थ्री है, माइनस थ्री नहीं है। जैसे यहाँ पर क्या था कि माइनस थ्री है लेकिन इस पर प्लस थ्री है, ये क्या है कि पॉजिटिव integer है ना कि निगेटिव integer है, ठीक है। जिसमें माइनस होता है वो निगेटिव integer होता है, जिसमें प्लस होता है वो पॉजिटिव integer होता है, मैंने तो आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो ये होता है। जैसे कि देखिए यहाँ आपको क्या है कि जीरो है तो इधर ना करेंगे क्योंकि इधर प्लस में जा रहा है, बड ये प्लस में जाता है और इधर माइनस में जाता है। तो जैसे जीरो है तो वन टू थ्री यहाँ तक आया तो यहाँ तक मैं कर देता हूँ, ठीक है। ये प्लस में जा रहा है थ्री, ओके। उसके बाद इधर से जो होगा ये माइनस में जा रहा है, यानी कि निगेटिव integer और पॉजिटिव integer जो प्लस में जा रहा है और निगेटिव integer यानी जो माइनस में जा रहा है। तो जीरो से इधर जो आ रहा है यानी कि माइनस फाइव, तो जीरो से one two three four four आ गया। थ्री थ्री से करना है ना, थ्री से करना है तो थ्री को छोड़कर one two three four five two आ रहा है, तो यहाँ से हमको थ्री से क्या करना है, यहाँ तक करना है टू तक। तो ये क्या हुआ, माइनस टू में जा रहा है तो टू, उसके बाद फिर टू को छोड़कर मतलब थ्री को छोड़कर one two three four five, five तक आया तो टू आ गया, तो टू इसका आंसर आ गया। कितना है समय, माइनस माइनस टू करना है क्योंकि यहाँ पर माइनस टू है, माइनस टू करना है तो आएगा आपका, ठीक है, माइनस टू, ओके। और इसमें तो माइनस टू था ही नहीं क्योंकि ये तो पॉजिटिव में था, इसलिए मैंने टू लिखा। कितना सिंपल और आसान है। अब जो आपका आ जाता है लास्ट में फाइव फिफ्थ में, वो आ जाता है कि minus seven plus seven, okay. तो ये आ जाता है माइनस सेवन और प्लस सेवन। तो ये जो आपका क्या है, ये नंबर लाइन है। अब देखिए क्या हमको करना है, जैसे कि सेवन, जैसे जीरो का है, जीरो यहाँ है, यहाँ जीरो है। अब क्या करना है, सो देखिए जीरो से आपको ठीक लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर माइनस सेवन है, इसलिए हम क्या करेंगे इसमें कि क्या करेंगे, निगेटिव integer करेंगे, यानी कि हम इधर जाएंगे उधर नहीं, ठीक है, प्लस में नहीं जाएंगे, निगेटिव integer में जाएंगे, ना कि पॉजिटिव में। तो यहाँ से हम करेंगे जीरो से, यहाँ से one two three four five, उसके बाद सिक्स और सेवन, तो सेवन ही आया, ठीक है। कितना इजी और सिंपल है, सो देखिए सेवन आया, ओके। अब देखिए क्या करना है आपको, सेवन आया, उसके बाद सेवन से कहाँ से किए, जीरो से सेवन तक आया, ठीक है, माइनस सेवन तक ना आया। उसके बाद सेवन से हमको करना है, ठीक है, सेवन से इसको छोड़ दीजिए, चलेगा, छोड़ के काउंट काउंटिंग कर लेना है, one two three four five and five six seven, ठीक है, जीरो तक आया। तो यहाँ से क्या करेंगे, जीरो तक हम कर लेंगे। चलिए अब पूछिएगा, अब क्या पूछिएगा आप, कि आप यही पूछिएगा कि सर जीरो आ गया है, अब जीरो का हम क्या करेंगे, जीरो जीरो इसका आंसर आ गया। जी बिल्कुल, जैसे कि माइनस क्वेश्चन को समझिए, समझे, उसके बाद नंबर लाइन में आप सीखिए कि माइनस सेवन प्लस सेवन है तो क्या करना है कि इसमें जीरो ही होगा फ्रेंड्स, क्या होगा, जीरो ही ना होगा, तो जीरो ही होगा, क्योंकि माइनस सेवन है फिर प्लस सेवन है तो क्या होगा, जीरो होगा। और आप पूछिएगा कि माइनस जीरो करेंगे या प्लस जीरो करेंगे, ना आपको माइनस जीरो करना है और ना आपको प्लस जीरो करना है। शुरुआत में ही मैंने आपको बता दिया था कि पॉजिटिव integer में भी समान है और निगेटिव integer में भी समान है, इसका अपोजिट खुद होता है क्या, ठीक है। तो ये जो जीरो होगा ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखिए आपका ये जीरो जो होगा ना, देखिए मैं ये इसी मार्कर से लिख देता हूँ, ये जो आपका जीरो है यही आपका आंसर आ गया, ठीक है, ये जीरो जो है यही आपका आंसर आ गया। चलिए तो मैंने आपको एडिशन ऑफ integer बता दिया, adding integer on number line. तो फ्रेंड्स आज मैंने जो आपको बताया वो क्या था, integers यानी कि पूर्णांक। क्लास सिक्स N T R N C E R T book से मैंने लिया और आपको ये मैंने आपका सॉल्व कर दिया पूरा पूरा चैप्टर। तो अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आई तो प्लीज फ्रेंड्स लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं नेक्स्ट के साथ।